हाँ नमस्कार साथियों, मैं S.N. Swami Safal coaching Sujangarh से हैं। दोस्तों, आज अपन का टॉपिक रीट एग्जाम के लिए मुगल राजपूत संबंध टॉपिक दे रखा है। एकदम नॉर्मल सा क्वेश्चन आएगा। दोस्तों, अपन लेते हैं पहला क्वेश्चन। सोलहवीं शताब्दी में दिल्ली का लाल किला किस राजवंश के शासकों का निवास था? उत्तर आने दो फटाफट। वेरी गुड, मुगल शासकों का निवास था। लाल किला किसका? सोलहवीं शताब्दी में पूछ रहा है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर दो लेते हैं अपन। ईरान, इराक और वर्तमान तुर्की के शासक तैमूर के परवर्ती थे। तो तैमूर के परवर्ती कौन थे? तैमूर के दोस्तों परवर्ती थे मुगल शासक। कौन थे? मुगल शासक। क्वेश्चन नंबर तीन देखो, ईरान के शाह और मुगल शासकों के बीच झगड़े की जड़ क्या थी? यानी मुगलों के मध्य और ईरान के जो शाह था उसके मध्य जो झगड़े की जो जड़ थी वो क्या थी? मित्र, वो क्षेत्र था आपका कंधार। कौन सा था? कंधार। क्वेश्चन नंबर चार देखो, मुगलों के नवरोज या नौराज का त्यौहार लिया जाता है, किससे लिया जाता है, किससे लिया गया ये त्यौहार? तो मित्रों ये लिया गया पारसियों के द्वारा। किसके द्वारा लिया गया? पारसियों से। क्वेश्चन नंबर पाँच, मुगलों के समय हुए स्थापत्य शैली में परिवर्तन कहलाता है। मुगलों के समय हुए स्थापत्य शैली में परिवर्तन कहलाता है। तो मित्रों वो परि, परिवर्तन कहलाता है आपका हिंदू इस्लामिक शैली। हिंदू इस्लामिक शैली। क्वेश्चन नंबर छः देखो, मुगलकालीन ऋषि की अवस्था के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा स्रोत सर्वाधिक महत्वपूर्ण है? आने दो दोस्तों क्वेश्चन रीट के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। शाबाश। आइन ए अकबरी, आइन ए अकबरी, आइन ए अकबरी। और मित्रों ये आपका अकबरनामा ये किसके द्वारा लिखा गया? अबुल फजल के द्वारा लिखा गया था, ठीक है ना। तो आईने अकबरी में सर्वाधिक महत्वपूर्ण स्रोत है मुगल काल का। क्वेश्चन नंबर सात लो, मुगल काल में जिस मदरसे ने मुस्लिम न्यायशास्त्र की पढ़ाई में विशिष्टता हासिल की वह थी मदरसा न्यायशास्त्र की। तो मित्रों वो क्षेत्र है लखनऊ में। कहाँ पे? लखनऊ में। क्वेश्चन नंबर आठ देखो, निम्न में से किसने मुगल काल में ऐतिहासिक विवरण लिखा है? आपने हुमायूंनामा सुना होगा।
नूरजहां बेगम, जारा। तो मित्रों इसमें कौन सा राइट होगा देखना एक बार। निम्न में से किसने मुगल काल में ऐतिहासिक विवरण लिखा है? तो मित्रों वो लिखा है गुलबदन बेगम ने, गुलबदन बेगम ने। चलो दोस्तों अगला लेते हैं अपन क्वेश्चन। क्वेश्चन नौ देखो, मुगल काल में निम्नलिखित बंदरगाहों में से किसको बाबुल मक्का कहा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, किस बंदरगाह को बाबुल मक्का मक्का द्वार कहा जाता है? तो मित्रों वो है वेरी गुड सूरत। किसको कहा गया? सूरत को कहा गया। क्वेश्चन नंबर दस देखो, निम्न में से किसका अपने समकालीन मुगल बादशाह के साथ मिलान गलत हुआ? राणा सांगा के साथ हुआ था, बाबर का युद्ध भी हुआ, खाना का युद्ध जुंजार सिंह शाहजहां के टाइम में था, जसवंत सिंह औरंगजेब के समय था, पृथ्वीराज चौहान अकबर के समय नहीं था। ये मोहम्मद गौरी के समय था <clears throat> Prithviraj Chauhan. तो मित्रों गलत कौन सा हो गया इसमें? गलत हुआ पृथ्वीराज चौहान और अकबर। क्वेश्चन नंबर ग्यारह देखो, मुगलों में वैवाहिक संबंध करने वाला प्रथम राजपूत को कुल कौन था? तो मित्रों वो था कच्छवाहा वंश। अकबर ने पंद्रह सौ बासठ में भारमल की पुत्री हरखूबाई से विवाह किया था। वो किया था सांभर में। कहाँ पे किया था? सांभर में। तो भारमल की पुत्री से अकबर के द्वारा उस पुत्री से विवाह कर लिया पंद्रह सौ बासठ में। और पहली बार मुगल और राजपूतों की संधि भी कच्छवाहा वंश से होती है। प्रथम मुगल विवाह यहाँ से शुरू होता है, पहला समझौता यहाँ से शुरू होता है। अब मित्रों अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर बारह, मुगल काल में निम्नलिखित युद्धों का कालानुक्रम के अनुसार व्यवस्थित कीजिए। तो मित्रों सबसे पहले अपन को याद होना चाहिए घाघरा का युद्ध कब हुआ? तो मित्रों घाघरा का युद्ध, खानवा का युद्ध और चौसा का युद्ध, चारों की सन अपन को याद होनी चाहिए। तो घाघरा का युद्ध हुआ पंद्रह सौ उनतीस में। कब हुआ? पंद्रह सौ उनतीस में। किसके मध्य हुआ? अगर आपसे पूछ ले, बाबर और मोहम्मद लोदी के मध्य हुआ। घाघरा गंगा नदी की सहायक नदी है दोस्तों। ये घाघरा का युद्ध बिहार में। और भारत का एक ऐसा युद्ध है जिसे थल और जल युद्ध भी कहा जाता है, जो है घाघरा का युद्ध। पंद्रह सौ पंद्रह सौ उनतीस में। खानवा का युद्ध हुआ पंद्रह सौ सत्ताईस में बाबर और सांगा के मध्य। चौसा का युद्ध हुआ पंद्रह सौ उनचालीस में हुमायूं और शेरशाह सूरी के मध्य हुआ। और मित्रों सामूगढ़ का युद्ध हुआ सोलह सौ अट्ठावन में।
और सामूगढ़ का युद्ध किसके मध्य हुआ? दारा शिकोह औरंगज़ेब के मध्य हुआ। तो सबसे पहले अपन दो नंबर आपका राइट होना चाहिए, दो नंबर पंद्रह सौ सत्ताईस। तो दो नंबर देखो कहाँ पे है, ये भी गलत हो गया और ये भी गलत हो गया। और मित्रों अब ये दो नंबर के बाद में पंद्रह सौ उनतीस एक नंबर आना चाहिए, तो एक नंबर यहाँ पे आ रहे हैं तो ये राइट हो गया, आगे देखने आवश्यकता भी नहीं है। अब मित्रों किस नंबर लेते हैं अपन तेरह, क्वेश्चन नंबर लेते हैं तेरह। देखो, विदेशी यात्रियों में से कौन वर्णन करता है कि तांबे के बड़े बर्तनों में गंगा जल मुगल बादशाहों के पीने के लिए ले जाया जाता था? ये बात कौन कहता है दोस्तों? उत्तर आने दो फटाफट। तो मित्रों ये बात की गई एडवर्ड टेरी के द्वारा। किसके द्वारा की गई? एडवर्ड टेरी के द्वारा। क्वेश्चन नंबर चौदह देखो, मुगल बादशाह को न्याय प्रदान करने के लिए अलग दिन निर्धारित कर रखा था। इस संदर्भ में निम्नलिखित युगों में से कौन सा सही सम्मिलित नहीं है? तो मित्रों औरंगजेब के समय तो आपका पतन का काल शुरू हो जाता है, कोई न्याय से मतलब ही नहीं है। जहांगीर ने मंगलवार को रखा, अकबर ने बृहस्पतिवार को रखा, शाहजहां ने बुधवार को रखा। तो इसमें कौन सा गलत है? औरंगजेब वाला गलत हो गया। अब मित्रों किस नंबर लेते हैं पंद्रह, किस किस राजपूत शासक ने मुगलों के विरोध निरंतर स्वतंत्रता का संघर्ष जारी रखा और समर्पण नहीं किया? वो कौन था? किस राजपूत शासक मुगलों के विरुद्ध निरंतर स्वतंत्रता संघर्ष जारी रखा और समर्पण नहीं किया? तो यहाँ पे भारमल ने तो संधि कर रखी थी, अमर सिंह ने भी, राय सिंह ने भी। तो मारवाड़ के राव चंद्रसेन ने कभी मुगलों के साथ संधि नहीं की। और मित्रों ये मारवाड़ का महाराणा प्रताप कहा जाता है, बुला बसेरा राजा भी कहा जाता है। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है एक राव चंद्रसेन के बारे में। क्वेश्चन नंबर सोलह देखो, किस किले का मुगलों के दीर्घकाल तक शाही कारागार के रूप में उपयोग किया? वो कौन सा किला है जिसको जेल बना रखा था दीर्घकाल के लिए? क्वेश्चन नंबर सोलह का आंसर आने दो फटाफट। तो मित्रों वो था ग्वालियर। कौन सा था? ग्वालियर। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखो, चित्रकला की मुगल कलम भारतीय लघु चित्रकला की रीढ़ है। क्वेश्चन देखो कितना अच्छा क्वेश्चन है ये। चित्रकला की मुगल कलम भारतीय लघु चित्रकला की रीढ़ है। निम्नलिखित में से किस कलम पर मुगल चित्रकला का प्रभाव नहीं पड़ा? तो राजस्थान भी पड़ा, पहाड़ी भी पड़ा, कांगड़ा कालीघाट वाला नहीं पड़ा दोस्तों। तो इसका राइट होगा डी। राइट कौन सा होगा? डी। क्वेश्चन नंबर अठारह देखो, मुगल काल में किस जोरी विदेशी यात्री ने तख्त ई ताउस यानी मयूर सिंहासन का विस्तृत ब्यौरा दिया है?
वो कौन है देखो, विदेशी यात्री कौन था वो? क्वेश्चन नंबर अठारह, वेरी गुड, ट्रेवर्नियर। क्वेश्चन नंबर अठारह देखो, अठारह हो गया आपका टेवर्नियर। और अब उन्नीस नंबर क्वेश्चन लेते हैं अपन। सोलहवीं शताब्दी और सत्रहवीं शताब्दी के प्रारंभ के कृषि इतिहास के बारे में अनुसंधान के लिए निम्नलिखित में से कौन सा साक्ष्य स्रोत सबसे अधिक उपयोगी होगा? उत्तर आने दो दोस्तों, मुगल काल की बात चल रही है तो मुगल दरबारों के दस्तावेज दस्तावेज और इतिवृत्त, मुगल दरबारों के दस्तावेज और इतिवृत्त सबसे उपयोगी स्रोत है दोस्तों। क्वेश्चन नंबर बीस लेते हैं अपन। मध्यकालीन भारत में मुगल शासक वस्तु थे, तो मुगल शासक थे वो थे आपके चगताई तुर्क, चगताई तुर्क थे दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब भी करना। धन्यवाद दोस्तों।